नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका ब्लास्टिंग 2019 में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और दो जानकारियां जल्दी से लीजिए, फिर 2019 वाले शनि की चर्चा करेंगे। पहली जानकारी कल्चर वैली मीट के विषय में है, जो कि आगामी 6 जनवरी को होने जा रही है। कल्चर वैली हमारा एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, अगर आप अब तक नहीं जानते हैं तो culture valley dot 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 infusing God के नाम से एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगा। वहाँ पर हमने 3-4 वीडियोस और डाले हैं, वहाँ से आपको कल्चर वैली की पूरी जानकारी मिल जाएगी। जो जानते हैं कल्चर वैली हमारा क्या है, वो तैयार हो जाएं 6 जनवरी को दो हज़ार एक सौ रुपये, इक्कीस सौ रुपये एंट्री फीस के साथ आने के लिए आप डायरेक्ट आ सकते हैं वर्ल्ड स्क्वायर मॉल में और समझ सकते हैं। World square mall Mohan Nagar Ghaziabad में सिचुएटेड है। दूर से आना है तो पहले आप जमा जमा कर दीजिएगा फीस और उसके बाद आप आइएगा। मैक्सिमम 150 लोगों को हम बुला रहे हैं, 200 तक भी वैसे संख्या बढ़ा सकते हैं, इससे अधिक हमारी गुंजाइश नहीं ना। तो उस वेंकट की जहाँ पर हम बुकिंग किए हैं, जहाँ हमने सारा आयोजन किया है, उसकी भी स्ट्रेंथ इससे ज़्यादा नहीं है। आइए अब चर्चा करते हैं 2019 वाले शनि की। देखिए 2019 में जब 1 जनवरी को सूर्योदय होगा तो शनि महाराज उस समय धनु राशि में रहेंगे और ये धनु राशि शनिदेव की शत्रु राशि है। बृहस्पति के घर में शनि की उपस्थिति ये सकारात्मक नहीं हो सकती है। निगेटिविटी किन किन लोगों के लिए सबसे ज्यादा शनि की रहेगी ये जानना है, यही हम आपको बताएंगे। 1 जनवरी की कुंडली हम बना लेते हैं। 1 जनवरी को क्या स्थिति रहेगी ग्रहों की वो भी मैं बता देता हूं आप लोगों को। और 1 जनवरी 19 को सुबह जब सूर्योदय हो रहा है उस समय सारे ग्रहों की स्थिति के आधार पर ही आप लोगों का भी सब कुछ निर्णय, सब कुछ निर्णायक होने जा रहा है। हमारे साथ जुड़ने का एडवांटेज आप लोगों को दो रूप में मिलता है। एक तो आप लोग सारी जानकारियां बहुत रॉयल वे में पाते हैं। शनिदेव 17 डिग्री के होंगे धनु राशि में सूर्य के साथ। थोड़ा सा नक्षत्रों की चर्चा अगर हम करें तो शनिदेव पूर्वाषाढ़ नक्षत्र में द्वितीय चरण में विद्यमान रहेंगे।
पूर्वाषाढ़ नक्षत्र का स्वामी शुक्र, ये एक पॉजिटिव है, ये एक सकारात्मक है। मैं आज 2019 वाला शनि शीर्षक से जो कार्यक्रम लाया हूं, ये खास तौर पर मैंने तीन राशियों के लिए उठाया है, vrishchik, dhanu और makar. 2019 वाला शनि makar, dhanu और vrishchik के लिए क्या फल देगा, कैसे आपको सावधान रहना है, क्या आपको उपाय करना है, ये एक रोचक तथ्य के साथ हम आपको बताने जा रहे हैं। 2019 वाला शनि vrishchik राशि के लिए कई तरह से कई तरह से तकलीफ, कष्ट, दुख, दोष, समस्या प्रदान करेगा। सबसे बड़ी समस्या आर्थिक और पारिवारिक क्षति की होगी vrishchik राशि वालों के लिए। आर्थिक रूप से खर्च बढ़ा देंगे ये, और पारिवारिक रूप से किसी एक बहुत प्रिय का आपके जीवन से दूर होना संभव है। ये आपको बहुत सावधानी के साथ मैं बता रहा हूं, इसको समझने की आवश्यकता है कि कैसे आप इसे समझें, और आगाह कर रहा हूं, किसी भी बीमारी को, दोष को आप लोग हल्के में मत लीजिएगा। नंबर दो, धनु। धनु राशि वालों को सबसे अधिक कष्ट अगर देंगे शनि 2019 में तो मानसिक कष्ट ज्यादा देंगे। थोड़ा बच्चा रो रहा है बाहर, झेल लीजिएगा। मानसिक कष्ट धनु वालों को बढ़ा देंगे, ये एक और दोष इनके अंदर है। बाकी तो धनु राशि के लिए ज्यादा नहीं, मैं मूल पकड़ रहा हूं कि मूल क्या रहेगा। और makar, makar राशि वालों को जो सबसे अधिक कष्ट शनिदेव देंगे वो किसी बाहरी व्यक्ति से बहुत जबरदस्त धोखा मिलेगा। ये बात हमारी गांठ बांध लीजिए, याद रखिए, ये चीजें टलेंगी नहीं, ये हो के रहेगा। भले ही इन राशियों में आपका चंद्रमा जीरो डिग्री का हो चाहे तीस डिग्री का हो, ये हो के रहेगा। ये मेरी छठी इंद्री कहती है, क्योंकि मैंने शोध करके देखा है। vrishchik, dhanu, makar के लिए हमने बताया कि 2019 वाला शनि आपको क्या जरूर देगा, ये ध्यान देना था और मैंने दिला दिया।
और बता देते हैं एक दो और रोचक चीज़ें, बाकी राशियों के लिए भी मैं देखूंगा। उपाय क्या करें आप, सात्विक रहिए, ये उपाय है। खान पान एहतियात बरतिए, बड़ों का दबा के आशीर्वाद लीजिए। और अगर आप इन तीन राशियों से हैं तो आंख बंद करके जल्दी से कुंभ का रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए ना। मैं अपना प्रचार नहीं कर रहा हूं, मैं आपको बचाना चाहता हूं, सुरक्षित रखना चाहता हूं, इसलिए हम आपके लिए उपाय बता रहे हैं। नहीं आ पाएंगे, एक प्रतिशत भी गुंजाइश नहीं है आपके आने की, तो भी रजिस्ट्रेशन करवाइए, चाहे आपके बच्चे का हो, vrishchik, dhanu, makar, पत्नी का हो, आपका हो, माता का हो, पिता का हो, हर रिश्ते के लिए मैं बता रहा हूं, जिसकी भी ये तीन राशियां हैं, इन तीन राशि वाले जरूर आएं और पंचशक्ति अनुष्ठान का आनंद उठाएं। देखते हैं, परमात्मा चाहेंगे तो कुछ हद तक हम आपको सुधारने का, आपके जीवन से दुख को दूर करने का प्रयास जरूर करेंगे। Thank you so much. Numbers आपके सामने चल रहे हैं, उन पर आप कॉल कर सकते हैं। पुणे के अपॉइंटमेंट फाइनल हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं। मुंबई के अपॉइंटमेंट बंद हो चुके हैं, गुवाहाटी के अपॉइंटमेंट अभी चल रहे हैं, बुकिंग करा सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे। अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।